अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel The Legends of Literature. Students, आज जो पोइम हमने डिस्कस करनी है वो है the hollow man by T S Eliot. So without wasting any single minute हम अपनी पोइम की तरफ आते हैं। The hollow man, इस पोइम में मॉडर्न मैन की बात की गई है कि मॉडर्न लोग जो हैं वो बिल्कुल होलो मैन बन चुके हैं, मतलब खोखले आदमी बन चुके हैं। उनके अंदर किसी किस्म का नॉलेज नहीं है, वो कोई विजडम नहीं है, कोई क्रिएटिविटी नहीं है, ठीक है, और उनकी लाइफ का कोई मकसद नहीं है, कोई एम नहीं है और बिल्कुल सेंसलेस है, ठीक है। We are the hollow man, we are the stuffed man, कहते हैं कि हम खोखले आदमी हैं और हमारे अंदर भूसा भरा हुआ है। लीनिंग टुगेदर, हम एक दूसरे के ऊपर झुके हुए हैं, हम एक साथ झुके हुए हैं, मीन्स के हम दोनों एक दूसरे, हम सब एक दूसरे पर डिपेंड कर रहे हैं। Head piece filled with the straw, मतलब कि हमारे जो दिमाग हैं वो भी भूसे से भरे हुए हैं क्योंकि उनके अंदर किसी किस्म की कोई क्रिएटिविटी नहीं है, कोई जज्बात नहीं है और हमारे जो दिमाग में आइडियाज़ हैं वो वर्थलेस हैं, उनकी कोई अहमियत नहीं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद क्या बात करता है पोइट, वो मॉडर्न मैन की गुफ्तगू की बात करता है, उनकी कन्वर्सेशन की बात करता है कि जब वो बात करते हैं तो वो किस टाइप की बात करते हैं। Our dried voices when we whisper together, कहता है कि हमारी जब आवाज़ें होती हैं वो खुश्क होती हैं जब हम आपस में गुफ्त, विस्पर करते हैं, मतलब कि सरगोशियाँ करते हैं। ड्राइड वॉइसेस मतलब कि हमारी बात जो है वो एक दूसरे के ऊपर असर नहीं डालती, इसलिए उसने यहाँ पर ड्राइड वॉइसेस का वर्ड यूज़ किया है। आर क्वाइट एंड मीनिंगलेस, वो बिल्कुल खामोश होती हैं और उनका कोई मतलब नहीं होता। As wind in a dry grass, जैसे कि खुश्क घास के अंदर जब हवा चल रही होती है उसका कोई मकसद नहीं होता वहाँ पे। और rats feed over broken glass in our dry cellar, मतलब कि हमारी जो खुश्क कोठड़ियाँ होती हैं उनमें जो चूहे फिर रहे होते हैं, जिस तरह ब्रोकन ग्लास के ऊपर उनको चलने चलते हुए उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिल्कुल इसी तरह इनकी जो गुफ्तगू होती है, इनकी जो वॉइसेस होती हैं वो मीनिंगलेस हैं, वो पर्पजलेस हैं, कोई मकसद नहीं उनकी गुफ्तगू का, ठीक है। इन लाइंस में, इस इन इस पोइम में जो जो राइटर है वो मॉडर्न एज को as a waste land use कर रहा है कि जो ये दुनिया है सारी ये बिल्कुल वेस्ट हो चुकी है, वेस्ट लैंड बन चुकी है, ठीक है। उसके बाद वो कहता है कि शेप विदाउट फॉर्म, मतलब कि बग़ैर शक्ल, शक्ल जो है वो बग़ैर बनावट के है, मतलब कि शेड विदाउट कलर, और जो हमारा साया है वो बिल्कुल बेरंग है। कहता है कि हमारी एक बॉडी शेप तो है लेकिन हमारे अंदर जो है मतलब कुछ भी नहीं है। Paralysed force gesture without motion, मतलब कि फालिज ज़दा कुव्वत, मतलब कि हम लोग जो हैं वो कुछ भी करने के काबिल नहीं है और हमारे जो जेस्चर्स मतलब कि हमारे जो इशारे हैं वो बिल्कुल बग़ैर हरकत किए हैं, मतलब कि हम लोग इस काबिल ही नहीं कि हम किसी तक कुछ कन्वे कर सकें, किसी को कुछ बता सकें, और हमारे जो इशारे हैं उनमें किसी किस्म का कोई जोश नहीं है, ठीक है, और वर्थलेस है हर चीज़, और हम लोग अपने मसाइल को भी हल करने के काबिल नहीं हैं। और इस स्टैंजा में कहता है कि those who have crossed with direct eyes to death's other kingdom, कहता है कि वो लोग जो इस दुनिया से चले गए हैं जिन्होंने नज़रों नज़रों से नज़रें मिलाई हैं मौत के, और जो दूसरा किंगडम है मतलब कि दूसरी दुनिया है जो मौत के बाद वाली, रिमेंबर अस, अगर वो हमें याद भी करते होंगे, इफ एट ऑल अगर कभी करते होंगे, not as lost violent soul, वो हमें पुरतशद्दुद रूहों की तरह याद नहीं करते होंगे बट ओनली एज होलो मैन बल्कि हमें खोखले आदमियों की तरह याद करते होंगे। द स्टफ्ड मैन बिल्कुल भूसा भरे हुए आदमियों की तरह हमें वो याद करते होंगे क्योंकि हम लोग सोललेस हैं। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।